बागमारा थाना छेत्र में अवीद कुला कटवा कर कुला तसकोरों ने नहीं दिया पैसा। पैदल ही घर को चल पड़े बंगा के मसूर। साहब हम जान जोखी में डालकर उनका अवेद कुले का काम करते हैं ताकि हमें और हमारे बाल बच्चों को दो वक्ती रोटी नसीब हो सके। इसके बाउजोद यदबंग लोग हमारे मसूरी तो छोड़िये घर वापस जाने का भाड़ा देने तक से मना करते हैं। यहां तक कि खाना खाने के भी पैसे नहीं हैं। अब हमारे पास। अब तो ऐसा लगता है कि घर वी वापस पैदल ही जाना पड़ेगा। इतना कहकर पश्चिम बंगाल से बागमारा थाना छेतर में अवीद कोईला का खनन करने आए यब मसूर पैदल ही हाथों में अपना सामान लिए निकल पड़े। दरसल मामला यह है कि पिछले कुछ दिनों से पागमारा थाना अंतरगर्द जमूनिया नदी के समीब अस्थानिय कोईला तसकुरों के द्वारा अवेद खनन के लिए पश्चिम बंगाल के आसन सोल की ग्रामिन छेतरों से दर्चन भर से जादा मस्दूर बुलाए गये थे जिने खनन छेतर के ही समीब इस दिद बिसी सिल के क्वाटरों में रखा गया था मस्दूरों को अवेद मुहानों से खादान के अंदर सी कोईला काट कर बुरे भर के बाहर लातिक ने का कार कराया जा रहा था मस्दूरों ने बताया कि अस्थानिय दिपक भोला और सिकंदर नाम कोईला तसकर की बुलावे पर चार दिन पहले वे यहां अवीद रूप सी कोईला काटने का काम करने आये थे काम के एवज प्रदी बोरी के दर से उन्हें हर रोज मस्दूरी भुगतान करने की बात गही गई थी परंतु काम करने के बाद जब मस्दूरों ने अपना मस्दूरी की मांगी तो तसकर मस्दूरों को सुभध साम की बात कहकर टालने लगे दूसरे दिन भी जब मजदूरों ने किये काम की मजदूरी मांगी जिसके बाद से तसकरोद्वारा कभी अवेद बीपु से पेमेंट तो कभी कुछ और बहाना बना के मजदूरों से भुखतान के लिए समय मांगते रहें इसी बीच बुधवार को अस्थानिय BCCL प्रवंधन वन विभाग, CISF और बागमारा पुलिस के निगरानी में अवेद खनन के मुहाने को डोसरिंग कर बंद कर दिया गया जिसके बाद मजदूर अपना भुखतान करने और घर वापर जाने की मांग करने लगे कोईला तसकरो के बढ़े मनुबल का इसी बात से अंताज लगाया जा सकता है कि जब मजदूरों ने तसकरों से कहा कि हमें पैसे दे दीजे हम घर वापस जाएंगे तब तो अब तो मुहाना भी बंद हो गया है तब तसकरों ने मजदूरों को अस्वस्त किया कि दो दिन रुखचा मुहाना फिर खुल लेंगे और फिर आराम से तुम लोगों काम सुरू कर देना पर मजदूर अपनी मजदूरी की मांग करते रहें पर बात ना बनता देख मजदूर आसपास के लोगों से मदद मांगने लगें जिसके बाद पूरे मामले का खुलासा हो सका हलाके तसकरों को जब इसकी जानकारे में लेकि मजदूर दूसरों से मदद मांग रहा है उन्होंने मजदूरों को फोन पर धमकाते हुए कहा कि जिससे सिकायत करनी है कर दो पैसा तो सिर्फ हम ही लोग दे सकते हैं. तो बजब था अधी लिए तो लोग बल रहा है हाँ दस बजे मिल जाएगा थील एक फोन के बेड़ने 10 बजे ने 4 बजे मिलेगा कर दोब दो यहां आया यहां आके ख़़ा था उसका बाइट मतलब हम अब्सक्राइय करना है घर जाए हम ने मुग तो की साफ करना जा रहें तो काल से फिर काम होगा जो नम निता जी नहां पहलता है उसका पश गया वू पशा देगा लोग का में आपकी दीजेगा तो प्रेंट और यह एक द्याड घंड बाद जा रहा बूलाए तो आप लोग को कहां बोला है था काम करने के लिए एहीं तो घ्राम को हम और मॉबाइल से अपना बात हो रहा है तो जहां आये हैं वहां पर को रहा कि हम मतलब काम बंद है काम भी इस टाड हो जाएगा रोको अधों लोग नहीं रोकेंगा हम लोग आपर घर जाएं हम लोग को मतलब दूसरा को फोन किया तो अपना मतलब हिंदी ने समझ में आता है इसलिए उसको समझ भी नहीं आ रहा है जो गाली दिया की नहीं दिया इसके एवज में बोरे में भरे कोईले के वजन कर प्रतिकिलो 1-2 रुपए के हिसाब से एक मुस्त भुकतान समू को कर दिया जाता है, जिस अवेद रूप से कोईला काटने वाले मस्दूरों का समू बराबर बराबर आपस में पाट लेता है। इसके बाद उस समू का अवेद रूप से निकाले गए कोईले पर किसी प्रकार की जिम्मेवारी नहीं रते। तसकरों की और से इस एवज में जो भी रासी उन्हें या फिर उनके साथियों को दे दी जाती है वे चुप चाप रख लेते हैं। और फिर आसानी से काम सुरू हो जाता है। इसके अलावा अगर मजदूर के सौको पुलिस ने परामत भी कर लिया तो उनकी पहचान जल्दी नहीं हो बाती। और कोईला तसकर की पहचान छुप जाती है। यही कारण है कि कोला तसकर अस्थानिय से जादा बाहर के मजदूरों पर विस्वास करते हैं। सुत्रों की माने तो मजदूरों की सिर्फ कतरास नहीं बलकि पूरे धनपाज जिले में अवेत खरनन के लिए इस्तमाल किया जाता है। यह मजदूर मुख्यतप पश्रिमंगाल के आसनसोल, मुर्सिदाबाद, वर्थमान, जारकन के गिरेडी, जामतारा, बोकारों के ग्रामिन छेतरों के अलावा जिले के टुंडी से भी मंगवाया जाते हैं। इन्हें 20 सेल के क्वाटर तथा जारियों के आसपास जोपडी नुमाग घर बना दिया जाता है। इस तरह की कूली का अवीद उत्खरन कराया जा रहा है।